Friends, welcome back to channel. So आज का हमारा टॉपिक है Factors Affecting Capital Structure. क्या पढ़ने वाले हैं कि Capital Structure जो होता है इसको कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। सबसे पहला फैक्टर हमारे पास यहाँ लिखा है वो है डिग्री ऑफ कंपटीशन। क्या है? Degree of competition. But degree of competition या इससे आगे जो हमारे फैक्टर्स लिखे हैं उनके बारे में पढ़ने से पहले कुछ बेसिक बातें जो मैं आपको क्लियर करना चाहूँगी वो ये कि Capital Structure क्या होता है। Capital Structure होता है the decision of the proportion among various long term sources of finance. कि जब एक कंपनी अपना कैपिटल डिसाइड करती है कि जब उसे फंड्स की ज़रूरत होती है बिजनेस में, तो उसे ये डिसाइड करना होता है कि वो कितना पैसा जो है डेट सोर्स से उठाए और वो कितना पैसा इक्विटी सोर्स से उठाए। तो उस डिसीजन को हम बोलते हैं the decision of Capital Structure. ठीक है, और Capital Structure में मेनली जैसे मैंने आपको बताया कि दो सोर्सेज के बारे में हम बात करते हैं फाइनेंस के। एक होता है हमारा डेट सोर्स और दूसरा होता है हमारा इक्विटी सोर्स। डेट सोर्स और इक्विटी सोर्स के बारे में मैंने आपको बहुत बार पहले भी बताया है, फिर भी एक बार दोबारा बताना चाहूँगी बिफोर कि हम ये सब स्टार्ट करें इन डिटेल में डिस्कस करना। डेट हमारा जो होता है वो एक रिस्की सोर्स ऑफ फाइनेंस होता है, क्योंकि डेट एक तरह का बोरोड फंड होता है जहाँ पर आप डिफरेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले सकते हो या फिर डिबेंचर के फॉर्म में पैसा, अ, रेज कर सकते हो। डिबेंचर्स इशू करोगे और फंड्स रेज करोगे फ्रॉम द पब्लिक, तो वो हमारे एक तरह के debt fund sources of funds होते हैं। और दूसरा होता है इक्विटी सोर्स। इक्विटी सोर्स मतलब वो पैसा जो कंपनी अपने बिजनेस का कुछ हिस्सा बेचकर इकट्ठा करती है फ्रॉम द मार्केट, जैसे कि इक्विटी शेयर्स या प्रेफरेंस शेयर्स इशू कर कर जो बिजनेस को पैसा मिलता है वो हमारा कहलाता है इक्विटी सोर्स से उठाया गया पैसा। ठीक है, तो इक्विटी और डेट दोनों ही अपने में एक डिफरेंट सोर्सेज हैं फाइनेंस के, दोनों के अपने कुछ डिफरेंट फीचर्स हैं जिसके बारे, बारे में आपको पता होना, जिसके ऊपर क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो Capital Structure के डिसीजन को जो फैक्टर्स इम्पैक्ट करते हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वो वेरियस हैं, बहुत सारे हैं और उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट आज हम पढ़ेंगे। सबसे पहला जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ लिखा है degree of competition. So competition की क्या डिग्री है मार्केट में, अगर कंपटीशन ज़्यादा होता है या कम होता है वो किस तरह से Capital Structure को इम्पैक्ट कर सकता है वो हमें देखना है। तो सबसे पहले यहाँ लिखा है या तो हाई डिग्री होगा कंपटीशन का या लो डिग्री होगा। हाई डिग्री से हमारा क्या मतलब है कि जिस बिजनेस में एक कंपनी एंगेज्ड है, जो सर्विस या जो गुड्स वो सेल कर रही है वैसा सेम सर्विस या सेम गुड्स प्रोवाइड करने वाले मार्केट में और बहुत सारे लोग अगर अवेलेबल हैं तो उसे हम सिचुएशन को बोलेंगे कि हाई डिग्री है कंपटीशन की मार्केट में। बट अगर मान लीजिए बहुत ही फ्यू फर्म्स हैं, बहुत ही लिमिटेड नंबर ऑफ फर्म्स हैं जो उस बिजनेस में एंगेज्ड हैं और उस तरह की सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं, तो हम बोलेंगे In respect of that business की बहुत ही लो डिग्री ऑफ कंपटीशन है। अगर हाई डिग्री ऑफ कंपटीशन होता है तो इसमें ऑब्वियस सी बात है कि जो कंपनी की सेल्स हैं या जो कंपनी का प्रॉफिट है वो स्टेबल नहीं रहेगा। हमें नहीं पता होगा कि कब किस बिजनेस ने ऐसी प्रमोशनल एक्टिविटी लॉन्च कर दी जो उस बिजनेस को फेवरेबली इम्पैक्ट कर दे और बाकी बिजनेस को अनफेवरेबली। ठीक है, तो इसीलिए अगर कंपनी की सेल्स अनस्टेबल हैं या अनस्टेबल प्रॉफिट्स हैं तो उसको ज़्यादा फोकस किसकी तरफ रखना चाहिए, उसको ज़्यादा फोकस रखना चाहिए इक्विटी की तरफ, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो डेट है वो एक रिस्की सोर्स ऑफ फाइनेंस होते हैं। क्या होते हैं? रिस्की सोर्स ऑफ फाइनेंस होते हैं, क्योंकि जो डेट है वो एक तरह के बोरोड फंड्स होते हैं और जो भी बोरोड फंड्स होते हैं उन पर हमें इंटरेस्ट देना होता है एक फिक्स्ड रेट से, और अगर हम वो नहीं दे पाते हैं तो जो हमारे इन्वेस्टर्स होते हैं, जो मतलब जिन्होंने हमारे बिजनेस में अपना पैसा लगाया हो, हुआ होता है, वो उनके पास राइट होता है कि अगर हम उनको पेमेंट ना दे पाएँ टाइम पर तो वो कंपनी को, अ, कोर्ट में घसीट सकते हैं, कंपनी के अगेंस्ट केस फाइल कर सकते हैं। तो उन सिचुएशन से बचने के लिए अगर कंपनी के प्रॉफिट अनस्टेबल है, कंपनी को ज़्यादा focus equity, equity source of finance की तरफ रखना चाहिए इंस्टेड ऑफ डेट सोर्स। और उसी का अपोजिट अगर लो डिग्री ऑफ कंपटीशन है तो कंपनी के मतलब जो प्रॉफिट्स हैं वो स्टेबल रहेंगे, क्योंकि कंपनी के जो मतलब सेल्स हैं वो भी स्टेबल होंगी। उसको पता होगा कि एक पर्टिकुलर मंथ में, एक पर्टिकुलर क्वार्टर में या एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में वो कितना सामान बेच सकते हैं, कितनी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं और उनसे एक्सपेक्टेड उनके जो प्रॉफिट्स हैं वो कितने होंगे, और उसी अकॉर्डिंग वो डेट सोर्स से पैसा भी उठा सकते हैं। और इसीलिए in the case of low degree of competition हम ये सजेस्ट कर सकते हैं that they can focus more on the debt and less on the equity. ठीक है, तो ये पहला सो, पहला फैक्टर था जिसने अफेक्ट किया Capital Structure के डिसीजन को, और किस तरह से अफेक्ट किया वो भी मैंने आपको बताया। आई होप सो आपको ये क्लियर हुआ होगा और इसी तरह से हम बाकी फैक्टर्स भी डिस्कस करेंगे। सेकेंड फैक्टर यहाँ पर जो लिखा है वो क्या लिखा है, stage of the life cycle of firm. हर एक फर्म जो है एक स्टेज से होकर गुजरती है ड्यूरिंग इट्स लाइफ। जैसे कि पहले वो एक मार्केट में एंटर करती है जो उसकी इनिशियल स्टेज कहलाती है, फिर वो धीरे-धीरे ग्रो करती है, फिर वो मैच्योरिटी पर पहुंचती है और फिर वो डिक्लाइन करना शुरू करती है। तो किस स्टेज पर है एक फर्म अपनी लाइफ साइकिल के, वो भी इम्पैक्ट करता है Capital Structure के डिसीजन को। अगर एक कंपनी इनिशियली मार्केट में एंटर हुई है, अभी अपनी इनिशियल स्टेज पर है, तो इसका सीधा सा मतलब है कि जो फर्म है उसकी मार्केट में अभी मतलब इतनी ज़्यादा जो गुडविल है, उसका जो नाम है वो अभी नहीं बना हुआ होगा, उसके जो कस्टमर्स हैं वो भी अभी मतलब कोई लॉयल नहीं होंगे। तो इनिशियली जो है थोड़ा ज़्यादा रिस्की रहेगा अगर आप डेट की तरफ जाना चाहोगे, क्योंकि डेट में वही है कि कंपनी को स्टेबल प्रॉफिट्स होने चाहिए ताकि वो डेट का जो इंटरेस्ट है वो टाइमली लौटा सके। But in case of initial stages of the company तो वो हमारे पास नहीं रहता है, स्टेबल प्रॉफिट स्टेबल सेल्स नहीं होती है। और इसीलिए अगर एक कंपनी इनिशियल स्टेज पर है अपनी तो उसे ज़्यादा फोकस इक्विटी पर करना चाहिए instead of debt. Should use more proportion of equity as chances of failure would be high. इसीलिए कह रहे हैं कि इनिशियल स्टेज पर डेट को अवॉइड करना चाहिए। और दूसरी ओर अगर वो कंपनी मैच्योरिटी स्टेज पर है, अच्छे से वेल इस्टेब्लिश्ड फर्म है, उसके अपने कस्टमर्स हैं और उसके अपनी गुडविल वो इंजॉय करती है, अच्छी क्रेडिट स्टैंडिंग है उसकी, तो उस केस में कंपनी जो है डेट पर फोकस कर सकती है इंस्टेड ऑफ इक्विटी। सीधी सी बात यहाँ पर यही है कि डेट एक डेट सोर्स की तरफ एक कंपनी को अपना झुकाव तभी करना चाहिए अगर कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं, जो कंपनी का कैश फ्लो है वो अगर स्टेबल है तभी कंपनी को डेट की तरफ जाना चाहिए। अगर कंपनी को ज़रा सा भी रिस्क लगता है कि वो अपना जो है पेमेंट नहीं कर पाएगी डेट सोर्स से लिए गए पैसे पर, तो उसे जो है उसकी तरफ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि डेट जो हमारे होल्डर्स होते हैं, जो हमारे डिबेंचर होल्डर्स होते हैं, उनके पास ये राइट होता है कि वो कंपनी के अगेंस्ट केस फाइल कर सकते हैं, कंपनी को कोर्ट में घसीट सकते हैं इन केस अगर कंपनी उनका पैसा नहीं लौटा पाती है। ठीक है, तो ये सेकंड फैक्टर था। थर्ड फैक्टर हमारे पास यहाँ पर क्या लिखा है, interest coverage ratio. Interest coverage ratio में क्या है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का हमारा ये फॉर्मूला रहता है जहाँ पर क्या होता है, profit before interest and income tax की एक जो फर्म है उसके कितने प्रॉफिट हुए हैं before making any external payments like of the interest on the debts और on the income tax to the government, उन सब की पेमेंट करने से पहले जो कंपनी के पास प्रॉफिट बचा है divided by fixed interest charges, जो कंपनी को, अ, कितना इंटरेस्ट जो है देना है, मतलब प्रॉफिट डिवाइडेड बाय जो उसकी पेमेंट बनती है external payments in respect of the interest, उससे हमें डिवाइड करना है, तो उससे हमें पता चलेगी इंटरेस्ट कवरेज रेशो। और इंटरेस्ट कवरेज रेशो या तो हाई होगी या तो लो होगी। अगर हाई होती है तो वो डिनोट करता है कि जो कंपनी की, अ, कैपेसिटी है वो अच्छी है टू मीट से to meet its obligations of fixed interest payment. और लोअर जो आईसीआर है, लोअर इंटरेस्ट कवरेज रेशो है, वो क्या डिनोट करेगा, वो डिनोट करेगा that company has lower capacity to meet its obligation of fixed interest payment. Fixed, uh, higher या लोअर कैसे सपोज कीजिए, एक कंपनी है उसके प्रॉफिट्स जो हैं वो वन लाख हैं और एक सिचुएशन में तो क्या है कंपनी के जो चार्जेस हैं जो उसे देने हैं बाहर ऑन द डेट या ऑन द लोन्स, मतलब जो कंपनी ने प्रोक्योर किए हैं फ्रॉम द फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, वो है ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है, ये हमारे पास पहली सिचुएशन है। और दूसरी सिचुएशन क्या है कि कंपनी के जो इंटरेस्ट पेमेंट है वो तो ट्वेंटी थाउजेंड है, बट जो कंपनी के प्रॉफिट्स हैं वो वन लाख नहीं है, वो है सिक्सटी थाउजेंड।
तो इस केस में हमारी जो रेशो है वो है फाइव इज़ टू वन और दूसरे केस में हमारे पास जो रेशो बनेगी वो कितनी बनेगी? Sixty thousand divide by twenty thousand three is to one. तो रेशो हाई किसमें है? इस केस में मतलब जहाँ पे कंपनी के प्रॉफिट ज़्यादा है in comparison to the interest जो उसे पे करना है, तो वो डिनोट करता है कि कंपनी की जो कैपेसिटी है to take the funds from the debt source and to meet its obligation वो अच्छी है, वो कैपेसिटी उसकी सही है, तो मतलब वो डेट सोर्स की तरफ जा सकता है। But in case of lower ICR company को जो ज़्यादा प्रोपोर्शन है वो इक्विटी का यूज़ करना चाहिए इंस्टेड ऑफ डेट। ठीक है, तो ये हमारा थर्ड फैक्टर था जिसने Capital Structure के डिसीजन को इम्पैक्ट किया। आई होप सो अब तक हमने तीन फैक्टर्स पढ़े हैं और इन तीनों का ही जो एक्सप्लेनेशन है वो आपको समझ में आया होगा कि किसने किस तरह से हमारे Capital Structure के डिसीजन को अफेक्ट किया। अब हमारा नेक्स्ट जो यहाँ पर फैक्टर है वो क्या है? नेक्स्ट फैक्टर है cash flow ability of the firm. Cash flow ability कैसी है फर्म की, कि रेगुलर कैश इनफ्लोज हैं या इरेगुलर कैश इनफ्लोज हैं। रेगुलर मतलब कि कंपनी के जो मतलब पैसा है वो ज़्यादा इन्वेंट्री में या फिर अकाउंट रिसीवेबल में स्टक नहीं पड़ा है, वो फ्री है, कैश इनफ्लोज रेगुलर हो रहे हैं। कंपनी क्या कर सकती है, ज़्यादा फोकस डेट पर कर सकती है। बट इन केस कंपनी के इरेगुलर कैश इनफ्लोज हैं, कंपनी क्रेडिट पर ज़्यादा फोकस करती है at the time of the sales, मतलब उसका ज़्यादा पैसा अकाउंट रिसीवेबल्स में स्टक पड़ा है या इन्वेंट्री में ज़्यादा पैसा उसने लगाया हुआ है और ज़्यादा इन्वेंट्री की फॉर्म में हमारे पास स्टॉक में की फॉर्म में पैसा पड़ा हुआ है, तो मतलब इरेगुलर कैश इनफ्लोज हैं। और अगर इरेगुलर कैश इनफ्लोज हैं तो कंपनी को फिर डेट की तरफ नहीं जाना चाहिए, उसे ज़्यादा फोकस इक्विटी की तरफ करना चाहिए। ठीक है, और ये जो मैं कह रही हूँ क्यों कैश ना होने पर हमेशा हम इक्विटी की तरफ लेकर जाते हैं कंपनी को, वो इसीलिए क्योंकि अगर कैश नहीं होगा तो कंपनी इंटरेस्ट की पेमेंट नहीं कर पाएगी टू द डेट होल्डर्स। ठीक है, और अगर नहीं कर पाएगी तो वो रिस्क जो है, फाइनेंशियल रिस्क है, वो बहुत ज़्यादा हो जाता है कंपनी के लिए। और उस फाइनेंशियल रिस्क को अवॉइड करने के लिए ही हम कहते हैं कि अगर कंपनी के पास कैश नहीं है, उसके जो प्रॉफिट्स हैं वो इरेगुलर है, उसका कैश इनफ्लो इरेगुलर है, तो उस केस में कंपनी को ज़्यादा फोकस इक्विटी की ओर करना चाहिए instead of debt source. Next हमारे पास जो फैक्टर लिखा है यहाँ पर क्या लिखा है, रिटेनिंग कंट्रोल। रिटेनिंग कंट्रोल क्या मतलब है हमारा, इससे आपको पता होना चाहिए कि जो हमारा इक्विटी सोर्स है फाइनेंस का, उस केस में कंपनी अपने बिजनेस का एक हिस्सा बेच देती है, कंपनी अपने बिजनेस का एक शेयर बेच देती है और उसके बदले पैसा प्रोक्योर करती है। और जब कंपनी अपना शेयर देती है तो इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास ये राइट आ जाता है कि वो कंपनी के जो भी इम्पोर्टेंट डिसीजंस हैं उनमें अपना वोट दे सकते हैं, कंपनी के हर डिसीज़न में अपना से रख सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं। और इसीलिए अगर हमारी एग्जिस्टिंग मैनेजमेंट ये चाहती है कि अब हम और अपना जो कंट्रोल है बिजनेस पर वो ना लूज़ करें, कोई दूसरे इक्विटी होल्डर्स आकर कंपनी पर अपना जो कंट्रोल है वो ना रख पाएँ, तो उस केस में कंपनी को ज़्यादा फोकस डेट पर करना चाहिए, क्योंकि डेट जो होते हैं वो एक तरह के लेंडर्स होते हैं, ना कि कंपनी के जो है शेयर होल्डर्स होते हैं। तो इन केस ऑफ अगर कंपनी ये चाहती है कि वो अपना कंट्रोल ना लूज़ करे और ज़्यादा, तो उसे ज़्यादा फोकस डेट कैपिटल करना पर करना चाहिए इंस्टेड ऑफ इक्विटी, क्योंकि डेट होल्डर्स के पास राइट नहीं होता to show, to cast their votes in the important decisions of the company और to show their control over the important decisions of the company. ठीक है, तो ये हमारे पास था retaining control factor. Next factor है हमारे पास cost of capital. Cost of capital means the cost of raising the funds. अब मैंने आपको बताया इक्विटी सोर्स है, डेट सोर्स है। इक्विटी सोर्स में हमारे पास इक्विटी शेयर्स आते हैं, प्रेफरेंस शेयर्स आते हैं, रिटेन्ड अर्निंग्स आते हैं, और हमारे पास डेट फंड्स में जो है डिबेंचर्स आते हैं, लोन्स आते हैं। ठीक है, तो इन सभी के थ्रू पैसा रेस करने की एक कॉस्ट होती है जो हमने कॉस्ट ऑफ कैपिटल में पढ़ा था। ठीक है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर में। तो हमारा जो मेन हमारे यहाँ पर डिस्कशन का पॉइंट है वो ये कि हमारा जो Capital Structure है वो इस तरह से होना चाहिए कि जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो कंपनी की मिनिमम हो जाए जहाँ पर। ठीक है, इस तरह का कंपनी को Capital Structure जो है डिज़ाइन करना चाहिए, इस तरह का डिसीज़न लेना चाहिए कि जहाँ पर वो एक ऐसा मिक्स डिसाइड करे among the various long term sources of finance जो उसके टोटल कॉस्ट ऑफ कैपिटल को मिनिमाइज कर दें। ठीक है, तो ये नेक्स्ट फैक्टर था। और आज के लिए लास्ट फैक्टर जो है हमारा वो है एटीट्यूड ऑफ मैनेजमेंट, कि जो मैनेजमेंट है उसका क्या एटीट्यूड है। कुछ मैनेजमेंट होती है जो बहुत ही कंजर्वेटिव नेचर की होती है, और एक होती है जो बहुत ही मतलब ऐसे एंटरप्राइजिंग एटीट्यूड की कि हाँ हमारे पास कोई भी चैलेंज आ जाए, कोई भी रिस्क आ जाए, we are ready to face that. तो उस केस में अगर कंपनी का नेचर है कि हाँ we are okay to face the challenges, we want to assume the risk, तो उस केस में कंपनी डेट की तरफ ज़्यादा अपना झुकाव रख सकती है। बट अगर मैनेजमेंट का नेचर इस तरह का है कि that we want to play safe, हमें किसी तरह का रिस्क नहीं लेना है, हम कम में ही खुश हैं, तो उस केस में कंपनी को ज़्यादा झुकाव अपना इक्विटी की तरफ रखना चाहिए इंस्टेड ऑफ डेट। और रीज़न वही है कि डेट हमारा ज़्यादा रिस्की सोर्स ऑफ फाइनेंस होता है इन कंपैरिजन टू इक्विटी। और रिस्की क्यों होता है वो भी मैंने आपको बता दिया, क्योंकि जो डेट सोर्स ऑफ फाइनेंस है वहाँ पर हम जो है कंपनी, मतलब अगर मैं एक कंपनी हूँ तो मैं जो हूँ एक बोरोर हूँ और हमारे जो होल्डर्स हैं डेट होल्डर्स वो कंपनी के लेंडर्स होते हैं और लेंडर से जब भी कोई पैसा लेती है कंपनी एज अ बोरोर बन जाती है जब उसकी, तो उस केस में कंपनी को कुछ पेमेंट एक फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट से करनी ही करनी होती है within a specified time period, एक फिक्स टाइम में। और अगर वो कंपनी नहीं कर पाती है तो उस केस में बहुत uh, जो है नेगेटिव इम्प्लीकेशंस हो सकती हैं। लाइक like, मैंने आपको बताया कि कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं लैंडर्स, तो वो सब अवॉइड करने के लिए कंपनी को किसकी तरफ अपना ज़्यादा झुकाव देना चाहिए in case of irregular sales, in case of irregular profits, in case of irregular cash inflows, in case of conservative attitude of management, company को झुकाव देना चाहिए इक्विटी सोर्स की तरफ इंस्टेड ऑफ डेट सोर्स। तो ये थे हमारे पास फैक्टर्स जिन्होंने अफेक्ट किया the capital structure decision of the company. और आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। In case you have any doubt आप कमेंट कर कर पूछ सकते हो। और आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो वीडियो को लाइक करना, नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much watching this video. Bye bye.